Hello everyone, this is Sakshi Vishnoi, welcome to Social School. तो इस video में हम लोग जो हमारी class 11th economics है उसमें जो हमारी बुक है statistics for economics, उसका जो चैप्टर नंबर वन है that is an introduction, उसके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन का पार्ट वन देखने वाले हैं। इस पर्टिकुलर video में हम लोग ये जो हमारा चैप्टर है इसके कुछ टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं, बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं। अब क्या है इस चैप्टर में, मतलब कि कौन-कौन से टॉपिक्स है जो हमें कवर करने हैं, एक बार उसे देख लें। सो, हम देखेंगे कि economics का मतलब क्या होता है। देखो बुक का चैप्टर नंबर वन है जो कि है एक इंट्रोडक्शन, तो that is basically कि आप लोगों को इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम लोग इंट्रोड्यूस करवाने वाले हैं जो economics होता है उससे, प्लस statistics क्या होता है बेसिकली उससे। अब economics क्या होता है ये चीज आप लोग आपकी माइक्रो economics में भी पढ़ चुके हो, अगर अभी तक आप लोगों ने जो है उसका चैप्टर नंबर वन पढ़ लिया होगा तो वहां पर भी हमने इंट्रोडक्शन देखा था। In this particular book first chapter में फिर से हम लोग इंट्रोडक्शन देखेंगे, थोड़ा सा डिफरेंट अप्रोच से चलेंगे। हम लोगों ने माइक्रो economics में स्पेसिफिकली बस डायरेक्टली समझा था कि economics क्या होता है, इकोनॉमी क्या होती है, और हम लोग यहाँ पर economics की वेरियस डेफिनेशंस को देखने वाले हैं जो कि वेरियस जो है इकोनॉमिस्ट ने दी है। ऑल राइट, तो थोड़ा सा डिफरेंट येट सिमिलर जो चीजें हैं वो हमें पढ़ना है। Then कुछ इकोनॉमिक या नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती है इन्हें देखेंगे। फिर आता है कि statistics क्या है, ठीक है। statistics मेनली हमने ये बुक को स्टार्ट किया है तो हमें पता होना चाहिए कि statistics होता क्या है, उसके फंक्शंस क्या होते हैं, what are its importance और इसके लिमिटेशंस क्या हैं। इन सारी ही चीजों को जो है हम लोग देखने वाले हैं या हम लोग कवर करने वाले हैं इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर। तो हम लोग कुछ टू थ्री पार्ट्स में जो है इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। स्टार्ट करते हैं विद our first, uh, जो टॉपिक है that is meaning of economics. अब देखो economics जो है वो कहाँ से जनरेट हुआ, या हम ये बोले कि ये जो टर्म है ये कहाँ से जो है लेकर आए हैं जिन्होंने भी नाम रखा है, ठीक है। तो उस चीज को समझते हैं सबसे पहले। अगर हम उसके कोर पर चले जाएं कि ये नाम कैसे रखा गया, तो उससे जो है हमें बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाती है। तो economics is derived from two Greek words, that is oikos, that is a house, and nemen, इसका मतलब होता है टू मैनेज, ठीक है। तो बेसिकली economics है हाउस होल्ड का मैनेजमेंट। ऑल राइट, अब हाउस होल्ड का मैनेजमेंट जो है वो economics कैसे है इस चीज को समझते हैं।
देखो, अगर आप लोगों ने माइक्रो economics पढ़ ली होगी तो आप लोगों को अच्छे से पता है economics क्या होता है। नहीं भी पढ़ी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग यहाँ पर समझते हैं। Economics या I would say कि economics जो है ना वो क्या है, वो एक सब्जेक्ट मैटर है, या फिर हम ये बोलते हैं कि वो जो है स्टडी करता है। किसको स्टडी करता है? जो इकोनॉमी में वेरियस चीजें चल रही है उसे। नाउ इकोनॉमी में क्या चल रहा है, या फिर हम ये बोले कि इकोनॉमी क्या होता है, सबसे पहले तो हमें ये बताओ, ठीक है। तो इकोनॉमी ना एक कोई भी पर्टिकुलर आप बोलोगे प्लेस है जहां पर एक पर्सन जो है वो वर्क कर रहा है, और वर्क करने के पीछे का reason is what, to earn a living, ठीक है। वो वर्क कर रहा है ताकि वो जो है अर्न कर सके। तो this is basically economy. और इस इकोनॉमी को, that means इस पर्टिकुलर पूरी प्रोसेस को स्टडी करने वाला जो सब्जेक्ट है वो होता है आपका economics, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, हाउस होल्ड मैनेजमेंट। जैसे कि एक पर्सन गया काम करने ताकि वो जो है अपनी लिविंग को अर्न कर सके, तो जब उसने काम किया उसके पास में मनी आया है, तो now he और she will be like going to use that money. उनके जो है जो भी पर्टिकुलर एक्सपेंसेस हैं, जो भी उनके वांट्स हैं, डिजायर्स हैं, उन्हें फुलफिल करने में, ठीक है। तो बेसिकली वो लोग क्या करेंगे, पूरा मैनेजमेंट करेंगे कि अच्छा हम इतना काम कर रहे हैं, हमें उससे इतनी इनकम जनरेट हो रही है, इस इनकम को हम ऐसे यूज कर रहे हैं, हम इतना सेव कर रहे हैं, यहाँ पर ये स्पेंड कर रहे हैं, या जो है कोई भी पर्टिकुलर चीज खरीदनी है तो वो ले रहे हैं, ठीक है। तो this is what, अगर बोला जाए तो प्रॉपरली पूरा मैनेजमेंट हो रहा है, ठीक है, पूरी जो चीजें उन्हें मैनेज किया जा रहा है। तो वही चीज क्या है आपका, एक बोल सकते हैं एक हाउस होल्ड का मैनेजमेंट, ठीक है, कि हर एक इंडिविजुअल अपने अपने लेवल पर जो है अपने अपनी जगहों को या अपने अपने we can say कि घर को मैनेज करता है। कलेक्टिवली जब हम सबकी स्टडी कर रहे हैं तो that will be a part of what, economics. All right, I guess कुछ जो है इससे आप लोगों को लिंक समझ में आया होगा कि हाउस होल्ड मैनेजमेंट के थ्रू जो है economics नाम क्यों रखा गया है। तो उसको पूरा इस प्रोसेस से लेकर जाओ कि economics जो है वो इकोनॉमी की स्टडी करती है, और इकोनॉमी is basically what, कोई भी पर्टिकुलर प्लेस, यहाँ पर कोई स्पेसिफिक प्लेस नहीं है, ठीक है। घर पर अगर आपके घर पर कोई मेड आती है तो वो भी एक इकोनॉमी है कि she is working to earn her living, ठीक है। आपके पेरेंट्स किसी ऑफिस में जा रहे हैं, आपके पेरेंट्स किसी फैक्ट्री में जा रहे हैं, क-, कोई एंटरप्रेन्योर है, कोई घर से काम कर रहा है, एवरीथिंग इज इकोनॉमी, कोई एक पर्टिकुलर प्लेस नहीं होती है, ठीक है। So basically work to earn a living would be your what, economy, and वो उसे हम इससे रिलेट करते हैं, that is household management, ठीक है।
ये होता है एक वी वुड से कि एकदम इंट्रोडक्टरी पार्ट की economics का जो टर्म है वो कहाँ से डिराइव हुआ है। तो इससे हमें काफी चीजें क्लियर हुई। अब थोड़ा और ब्रॉड मैनर में और थोड़ा डीपली जो है हम इन चीजों को पढ़ लेते हैं। तो there are various definitions of economics और हमें मेनली जो है चार इकोनॉमिस्ट की डेफिनेशंस पता होनी चाहिए। तो चारों की डेफिनेशंस क्या है और किसने क्या दी है वो हम लोग देखें। सो डेफिनेशंस ऑफ economics की बात करें तो एडम स्मिथ ने जो है वेल्थ डेफिनेशन दी थी हमें, एल्फ्रेड मार्शल ने वेलफेयर डेफिनेशन दी थी, प्रोफेसर लालन रॉबिन्स ने जो है स्केर्सिटी डेफिनेशन दी है एंड प्रोफेसर सैमुअल्सन ने जो है ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन दी है। कई बार आप लोगों से एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है कि स्केर्सिटी डेफिनेशन जो है economics की वो बताओ, तो फिर स्पेसिफिकली हम जो ये एक एक में पढ़ने वाले हैं ना, वैसे आपको बताना रहेगा कि अच्छा स्केर्सिटी डेफिनेशन क्या होती है, ठीक है। तो इसी वे में हमें जो है चारों डेफिनेशंस पता होनी चाहिए एंड ये सारे हमारे इकोनॉमिस्ट हैं, जैसे कि उनका नेम लिखा है उसी हिसाब से उनकी जो है पिक्चर है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with the wealth definition which is given by Adam Smith. Wealth definition basically अगर हम लोग नॉर्मली वेल्थ की बात करें तो क्या होता है, पैसा, राइट, आपकी इनकम, आपके पास में कितनी जो है वेल्थ है, दैट इज बेसिकली वेल्थ, जो, जो कि हम अगर अपनी नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो हम उसे मनी से जो है ओरिएंट करके रखते हैं। नाउ एडम स्मिथ के हिसाब से वेल्थ क्या है, इस चीज को समझे हम लोग। So according to Adam Smith economics is the science of wealth. Adam Smith के हिसाब से economics क्या है, साइंस ऑफ वेल्थ है। नाउ इनके हिसाब से वेल्थ का मतलब क्या है, those goods which satisfy human wants. Adam Smith के हिसाब से wealth is not money, but उनके हिसाब से वेल्थ क्या है, गुड्स है जो कि हमारे वांट्स को सेटिस्फाई करते हैं। ऑल राइट, तो economics जो है वो है साइंस ऑफ वेल्थ, मतलब कि जो economics है वो किससे कंसर्न्ड है, वो उन सारे गुड्स से कंसर्न्ड है जो कि एक पर्सन के जो वांट्स हैं उनको फुलफिल करता है। अब अगर आप चाहो तो जो वेल्थ का हमारा मतलब जो कि एक जनरल सेंस में हमें पता है और जो एडम स्मिथ ने दिया है, दोनों को आप रिलेट कर सकते हो। हम लोग पैसों से करते क्या है या हम कमा क्यों रहे हैं, क्योंकि हमारे वेरियस वांट्स हैं जो कि हमें करने हैं सेटिस्फाई, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं, हम अर्न करते हैं, देन जो है उस पर्टिकुलर जो अर्निंग है, दैट मींस जो इनकम हमने जनरेट की है उससे उसे जो है स्पेंड करके हम वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज का कंजम्पशन करते हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपके पास में जो वेल्थ है या आपकी जो भी अर्निंग्स है, you are going to use it in the purchasing of goods and services, ठीक है।
गुड्स वगैरह को खरीदने में आप लगाओगे जिससे कि आपका वांट सेटिस्फाई होगा। अब सिंपल सी चीज है, अगर हमारा वांट ना हो कोई भी तो हम क्यों जो है कमाने जाएंगे, हम क्यों काम करेंगे? अच्छा है ना, हम सोते रहेंगे फिर तो। अगर हमारे कोई वांट नहीं होंगे तो हम आराम से जो है सोते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। But we have our wants और उन्हें फुलफिल करने के लिए हमें पैसे चाहिए और पैसे चाहने या कमाने के लिए हमें काम करना पड़ता है। तो अल्टीमेटली एवरीथिंग इज रिलेटेड। तो जो वेल्थ आपने अर्न की है, जो आपके पास में है, you are going to use that in consumption of goods and services, ठीक है। तो एडम स्मिथ ने ये जो बीच में पैसे कमाना या पैसे वाली चीज है उसको क्या करा, उसको स्किप करा और डायरेक्टली उनने क्या बोला कि वेल्थ का मतलब है वो सारे गुड्स जिनके थ्रू जो ह्यूमन वांट्स है वो सेटिस्फाई हो सकते हैं, ठीक है। So economics is concerned with the problem arising from wealth getting and wealth using activities of people, ठीक है। तो एडम स्मिथ के हिसाब से ये जो economics है वो क्या है, वो सारी प्रॉब्लम से रिलेटेड है जो कि वेल्थ गेटिंग और वेल्थ यूजिंग एक्टिविटी से रिलेटेड होता है। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल हम लोग बोले wealth getting, that is goods आपको चाहिए। हम लोग यहाँ पर गुड्स की बात करें ना तो गुड्स ही की बात करते हैं कि गुड्स आपको क्या करना है, चाहिए है। तो गुड्स चाहिए तो उसके लिए सबसे पहले जो है आपको वेरियस चीजें देखनी पड़ेगी, क्या जो है आपके पास में गुड्स अवेलेबल है, उसमें से यू नीड टू चूज कि आपको कौन सा जो है गुड चाहिए है, उनके अल्टरनेटिव यूजेस हैं तो आप उसको कहाँ पर यूज करने वाले हो, अल्टरनेटिव यूजेस, ठीक है। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल हम लोग बोले कि, वाटर, uh, ठीक है, वाटर इज अ कमोडिटी। अब आप लोग बोलोगे मैम वाटर तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, तो आई वुड से कि आज के टाइम में वाटर भी फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है। आप लोग वेरियस काइंड ऑफ जो है बिल्स पे करते हैं, मतलब कि आपके पेरेंट्स जो है, आप लोगों ने घर पर देखा होगा कि various kind of bills and all pay किया जाता है, उसमें से एक बिल होता है आपका वाटर बिल, राइट। अगर आपके घर पर बोरवेल भी होता है तो भी बहुत जगह पर ऐसा होता है कि उन्हें वाटर बिल तो जो है वो पे करना पड़ता है, तो you are paying for using water, ठीक है। तो बेसिकली आपकी जो, अ, प्रॉब्लम है दैट इज कि वाटर है, अब मान लो वाटर की जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई नहीं है, तो आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा कि आपको ये वाटर मिलेगा कहाँ से, ठीक है। सबसे पहले जो है आपको गुड चाहिए, उसके बाद में आप उसे कहाँ पर यूज करोगे। इस वाटर के अल्टरनेटिव यूजेस हैं तो आप इनमें से कौन से यूज में जो है वाटर को लोगे, और अगर सब में ले रहे हो तो कितना कितना कहाँ कहाँ पर जो है आप यूज करने वाले हो, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये जो प्रॉब्लम्स हैं जो कि इससे रिलेटेड है, ये होती है आपके हिस-, मतलब ये होती है economics, जो कि एडम स्मिथ के हिसाब से। ये प्रॉब्लम सारी अराइज क्यों हो रही है? Because of a major thing that is scarcity. हमारे पास में जो है रिसोर्सेस की स्केरसिटी होती है, ठीक है। कोई भी रिसोर्स जो है ना वो हमें सरप्लस में नहीं मिल रहा है। वाटर का ही एग्जाम्पल ले लो, आप लोगों ने सबने सुना होगा वाटर स्केरसिटी के बारे में, कभी ना कभी आप लोगों ने आपकी लाइफ में उसे एक्सपीरियंस भी किया होगा और नहीं भी किया होगा तो आगे आने वाले फ्यूचर में आप लोग उसे करोगे, ठीक है। तब आप लोग मेरी बातें रिवाइंड कर लेना कि हाँ मैम ने बोला था कि वाटर भी स्केयर है, तो this water is also scarce और इसकी स्केरसिटी की वजह से ही जो है ये प्रॉब्लम्स अराइज होती है वेल्थ गेटिंग और वेल्थ यूजिंग वाली, कि आपको कहाँ से जो है वेरियस गुड्स मिलेंगे और आप उन्हें कैसे यूज करने वाले हो, ये इनसे रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं दैट आर बेसिकली economics, ठीक है। Then interested in studying the ways by which the wealth of all nation could be increased, ठीक है। तो जो एडम स्मिथ है वो किस चीज में इंटरेस्टेड है या, uh, वी वुड से कि उनके हिसाब से economics किसमें इंटरेस्टेड है, तो वो इन सारी चीजों को स्टडी करने में है। दैट इज कि जो पूरी इकोनॉमी है, पूरा जो नेशन है, उसकी वेल्थ को कैसे इंक्रीज किया जा सकता है। नाउ देखो बहुत ही सिंपल चीज है, अगर हम लोग यहाँ पर बोलें गुड्स, ठीक है, अगर गुड्स का प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा तो इससे क्या होगा? क्या पूरे नेशन की वेल्थ इससे इंक्रीज हो सकती है? दैट मींस मनी टर्म्स वाला वेल्थ बिल्कुल हो सकती है। कैसे हो सकती है समझते हैं। अगर ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है तो इट क्लियरली मींस कि हाँ कहीं ना कहीं जो है डिमांड ज्यादा होगी। किसी भी प्रोड्यूसर को जो है ना बहुत ज्यादा अपने पास में स्टॉक मेंटेन करके रखने का शौक नहीं आता है। जब बहुत ज्यादा डिमांड हो रही होगी तो प्रोड्यूसर्स क्या करेंगे, प्रोडक्शन को बढ़ाएँगे। अब इस प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए उन्हें वेरियस जो है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की जरूरत रहेगी। उसमें से एक वी वुड से लेबर, ठीक है, दैट मींस कि ये क्या होगा, इसका एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली जब प्रोडक्शन बढ़ेगा तो उसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा अल्टीमेटली, तो इनके पास में जो मनी है that will increase, that means इनकी वेल्थ जो है वो इंक्रीज होगी। अल्टीमेटली फिर से जो है ये लोग डिमांड ज्यादा करेंगे, उसकी वजह से ज्यादा प्रोडक्शन एंड ये साइकिल चलता रहेगा, ठीक है। तो दैट इज बेसिकली कि जो है एडम स्मिथ मेनली किस चीज में इंटरेस्टेड थे कि किस वे से जो है वेल्थ बढ़ाई जा सकती है पूरे नेशन की, ठीक है, ताकि सभी का जो है वेलफेयर हो सके। ऑल राइट, तो यहाँ पर वेल्थ डेफिनेशन इज में हमने, वेल्थ डेफिनेशन में हमें क्या समझ में आया, तो दैट इज जस्ट सिंपल कि सब कुछ जो है मेनली यहाँ पर मनी रिलेटेड है। दैट मीन्स जो है मनी को अर्न करो और उसको स्पेंड करो वेरियस गुड्स और सर्विसेज के कंजम्पशन में, ठीक है, ताकि आपके जो वांट्स है वो क्या हो सके, वो सेटिस्फाई हो सके। This is basically economics according to Adam Smith.
Now comes to next one, that is welfare definition. अब वेल्थ डेफिनेशन में हमने क्या देखा कि मेनली कहां पर सेंटर्ड था, वेल्थ पर सेंटर्ड थी पूरी जो economics की स्टडी है। दैट इज बेसिकली गुड्स का जो है ज्यादा, लाइक गुड्स को कैसे यूटिलाइज किया जा सकता है ज्यादा वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए। अल्टीमेटली पैसा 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 इस चीज से जो है ज्यादा आपका economics रिलेटेड है जब हम वेल्थ डेफिनेशन की बात करते हैं। फिर आती है हमारे पास में welfare definition. Welfare that is उसके नेम से बता रहे हैं कि कुछ वेलफेयर की भी बात करो, सिर्फ पैसों की बात मत करो, ठीक है। तो अल्टीमेटली वही चीज आप लोग देखोगे कि कहीं ना कहीं जो है वेलफेयर डेफिनेशन में हमें वो चीज देखने को मिलेगी। अब क्या होती है वेलफेयर डेफिनेशन, इसको समझते हैं। So according to Alfred Marshall, economics is the study of men in the ordinary business of life. It inquires how he gets his income and how he uses it. Ordinary business of life, ये एक पर्टिकुलर टर्म यहाँ पर आया है, इसका मतलब क्या है उसको समझते हैं। So study of activities of an ordinary man who lives in a society, ठीक है। ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ जो है वी वुड से कि एक की टर्म है जिसका मतलब बहुत ही सिंपल सा है कि एक जो ऑर्डिनरी मैन, एक जो नॉर्मल मैन जो कि एक सोसाइटी में रह रहा है, उसकी स्टडीज को, सॉरी उसकी एक्टिविटीज को स्टडी करना is basically ordinary business of life, ठीक है। देन जो प्राइमरी ऑब्जेक्ट और जो एंड ऑफ economics है is the promotion of material welfare. अब ये मटेरियल वेलफेयर क्या होता है इस चीज को हम लोग समझते हैं कि अल्फ्रेड मार्शल अपनी डेफिनेशन के थ्रू क्या बताना चाहते हैं। मटेरियल वेलफेयर की जब हम लोग बात कर रहे हैं ना, तो दिस इज मेनली कि जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है ना लोगों का, वो बढ़ना चाहिए, ठीक है। जो अल्फ्रेड मार्शल है उनका जो मेन एम्फेसिस था दैट इज कि लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो इंक्रीज होना चाहिए। What is standard of living? The way हम लोग कैसे रह रहे हैं, हम लोग कैसे गुड्स यूज कर रहे हैं, हमारे पास में जो है प्रॉपर सारी चीजें होना is basically standard of living. जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल आप किसी जो है बेगर को देखो जो कि मान जिनके पास में घर नहीं है, जो कि नॉर्मली स्ट्रीट पर रह रहे हैं, तो उनका क्या ही स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है as compare to the one जिसके पास में प्रॉपर घर है, प्रॉपर खाने के लिए है, ठीक है, और जो बाकी सारी वी वुड से फैसिलिटीज है वो अवेलेबल है, तो वो ज्यादा बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, उससे भी और ज्यादा बेटर हो सकता है, ठीक है। देन ये जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है इसको इंक्रीज करना is the main focus of Alfred Marshall, ठीक है। अल्फ्रेड मार्शल का बोलना है कि economics क्या है, ये एक स्टडी है मेन की ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ में, मतलब कि जो economics है वो स्टडी करता है कि एक पर्सन अपनी ऑर्डिनरी लाइफ या वी वुड से कि अपनी डेली लाइफ में क्या-क्या वेरियस एक्टिविटीज को जो है परफॉर्म करता है।
ऑल्सो जो economics है वो इंक्वायर करता है कि एक जो पर्सन है उसकी इनकम उसे कहाँ से मिलती है और वो कैसे उसे यूज करता है। तो ये पर्टिकुलर चीज थोड़ी थोड़ी जो है आपकी वेल्थ डेफिनेशन से रिलेटेड है, मतलब थोड़ा सा हम बोल सकते हैं कि सिमिलर है काइंड ऑफ, बट येट यहाँ पर क्या है मेनली कि अल्फ्रेड मार्शल का main emphasis is on the material welfare को इंक्रीज करना है, that is basically standard of living को इंक्रीज करना है, ठीक है। एल्फ जो एडम स्मिथ थे उन्होंने क्या बोला कि सिंपली जो है हम वेल्थ की स्टडी कर रहे हैं वेलफेयर डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, मतलब कि अल्फ्रेड मार्शल के अकॉर्डिंग जो economics है वो उसका एक एंड या फिर वी वुड से कि जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो क्या होना चाहिए कि जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है लोगों का वो एनहांस हो सके, वो इंक्रीज हो सके। All right, I guess this thing is clear कि वेलफेयर डेफिनेशन में क्या बोला जा रहा है। देखो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से याद रखना, that is a kind of welfare वाली चीज ही कि हाँ आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है, ठीक है। तो वहां पर जो है ये इसको आप वेलफेयर से याद रख लेना कि वेलफेयर में मतलब कि जो मटेरियल लाइफ है उसके बारे में बात की जा रही है। ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ में एक मैन की स्टडी करना is basically economics according to Alfred Marshall और we can say according to welfare definition, ठीक है। देन आती है स्केर्सिटी डेफिनेशन। बहुत ही आई वुड से कि सिंपल सी डेफिनेशन एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट भी I would say, that is scarcity. अभी अभी मैंने इनिशियली आपको जब वो वाटर वाला एग्जांपल दिया तो मैंने आपको क्या बताया कि सारी ये जो प्रॉब्लम्स है ये क्यों अराइज हो रही है, बिकॉज ऑफ स्केर्सिटी। अगर स्केर्सिटी नहीं होगी तो इतनी प्रॉब्लम्स भी अराइज नहीं होने वाली है, ठीक है। तो बेसिकली स्केर्सिटी की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। तो स्केर्सिटी डेफिनेशन बोलती क्या है इसको समझते हैं। So it is given by Professor Leland Robbins. Economics is the science which studies human behavior as a relationship between ends and scarce means which have alternative uses. ठीक है, बेसिकली economics जो है वो क्या है, वो एक साइंस है जो कि किसे स्टडी करता है, ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करता है, उसके रिलेशनशिप को स्टडी करता है, किसके बीच में, बिटवीन द एंड्स। एंड्स मतलब कि हमारे वांट्स, ठीक है, तो हमारे वांट्स, उसके बाद में we have scarce means, that means जो रिसोर्सेज हैं वो है स्केयर, और ऑल्सो इन स्केयर रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूजेस भी हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली इस पर्टिकुलर डेफिनेशन से हमें तीन जो है प्रॉब्लम्स दिखती है, that is unlimited human wants, second one is scarcity of resources and third one is alternative uses. जो आपके माइक्रो economics का चैप्टर वन है उसमें फुल फ्लेजेड जो है एक टॉपिक है, दैट इज इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। तो ये पूरा टॉपिक जो है वही यहाँ पर है, ठीक है। तो अगर इलेवेंथ में माइक्रो economics पढ़ ली है तो आप लोगों को अच्छे से पता है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स क्या होती है, और ये जो तीनों है ये भी आप लोगों को अच्छे से पता होगी।
थोड़ा सा समझ लेते हैं। अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स, आप लोग सब अपने आप से एक क्वेश्चन पूछो कि क्या आपके सभी के सारे वांट्स फुलफिल हो गए हैं? ऑब्वियसली विल से नो। मैं पूछूँगी कितने वांट्स हैं आपके, ठीक है, अभी आपके माइंड में जितना होगा आप उतना बता दोगे, मैम एक साइकिल लेनी है, एक स्कूटी लेनी है, एक बाइक लेनी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, सब लोग अपने अपने हिसाब से बता दोगे, ठीक है। देन आई विल से कि अच्छा अगर ये सब कुछ मिल जाता है आपको तो क्या आपके वांट फुलफिल हो जाएँगे? फॉर अ टाइम बीइंग अभी के लिए हो सकता है आपको लगे कि हाँ हो जाएँगे, लेकिन आई वुड जस्ट से कि प्रीवियस में जितने भी आपके वांट्स फुलफिल हुए हैं एंड फ्यूचर में आने वाले जब भी आपके वांट्स फुलफिल हो तो जस्ट इस चीज को अपने आप से पूछना है कि क्या अब आप फुली सेटिस्फाइड हो, अब आपको किसी भी पर्टिकुलर गुड को कंज्यूम करने की जरूरत नहीं है क्या? You will get the answer no. आप कभी भी फुली सेटिस्फाइड हो ही नहीं सकते हो, ठीक है, because this is a human being. आपका एक वांट खत्म होता है, आपका दूसरा वांट वही जनरेट हो जाता है, ठीक है। तो दिस इज बेसिकली व्हाट कि हमारे जो ह्यूमन वांट्स है वो कैसे हैं, वो अनलिमिटेड हैं। तो कभी भी जो है आपके जो वांट्स है वो फुली सेटिस्फाइड तो कभी भी नहीं हो सकते हैं। वी कैन से कि हाँ मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन की हम लोग बात कर सकते हैं, लेकिन फुल सेटिस्फैक्शन तो कभी भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है, बिकॉज आपका एक वांट फुलफिल भी हो जाएगा तो आपका दूसरा जनरेट हो जाएगा। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि ह्यूमन वांट्स कैसे हैं, अनलिमिटेड हैं। ऑल्सो इन वांट्स को जो है फुलफिल करने के लिए हमें रिसोर्सेज की जरूरत है, दैट इज वेरियस चीजों की जरूरत है जिनसे वेरियस गुड्स बन सकेंगे और उन गुड्स को कंज्यूम करके हम अपने वांट्स को सेटिस्फाई करेंगे। तो अल्टीमेटली ये जो रिसोर्सेज हैं वो हमारे पास में कैसे हैं, स्केयर है। मैंने एक बहुत ही कॉमन आपको एग्जाम्पल दिया, that is water. We know कि, अ, जो 70% ऑफ अर्थ है that is covered with water, yet हमें वाटर स्केर्सिटी देखने को मिलती है, ठीक है। Water is a natural resource, yet हमें स्केर्सिटी देखने को मिल रही है। Water is a renewable resource, है ना। ये सारे टर्म्स आप लोगों के साइड से ही मुझे मिलेंगे कि मैम वाटर तो रिन्यूएबल है, फिर उसकी स्केर्सिटी आप कैसे बोल रहे हो? तो देखो वाटर रिन्यूएबल बिल्कुल है कि हाँ, रिन्यूएबल का मतलब कि आपने यूज किया है वो अपने आप जो है वापस रीजनरेट हो सकता है, लेकिन वो एक लिमिट होती है। आपका एग्जॉक्शन रेट इतना ज्यादा है, आप इतना ज्यादा जो है उसको यूज कर रहे हो कि उसे जो है वापस रीजनरेट होने का टाइम नहीं मिल रहा है, इसलिए स्केर्सिटी हमें देखने को मिल रही है। तो जब वाटर में हम लोग स्केर्सिटी देख सकते हैं तो जो मैनमेड रिसोर्सेज हैं उनमें तो स्केर्सिटी है ही, ठीक है। तो अल्टीमेटली रिसोर्सेज कैसे हैं, स्केयर हैं, और उन, अ, ह्यूमन वांट्स कैसे हैं, अनलिमिटेड हैं। तो अब क्या करना पड़ेगा, अब सोचना पड़ेगा कि भाई ये जो स्केयर रिसोर्सेज है इनसे कौन से गुड्स का जो है, अ, प्रोडक्शन किया जाए ताकि मैक्सिमम ह्यूमन वांट्स जो है वो सेटिस्फाई हो सके। ऑल्सो इन स्केयर रिसोर्सेज के जो यूजेस हैं वो कैसे हैं, अल्टरनेटिव।
दैट मीन्स जैसे कि वाटर है, एक एक पर्टिकुलर जो वाटर है वो अलग अलग जो है यूज में हम लोग काम में लेते हैं या उनके जो है अलग अलग जो है यूजेस होते हैं। जैसे कि वाटर को आप यूज कर रहे हो for drinking, for cooking, for bathing, for washing, ठीक है। तो यहीं पर जो है हमने वेरियस आपको क्या बता दिए, जो वेरियस उसके अल्टरनेटिव यूजेस है, बहुत बार जो है कूलेंट के जो है उसमें भी उसे यूज किया जाता है। तो अल्टीमेटली इन सारे अल्टरनेटिव यूजेस में से अब आपको सोचना पड़ेगा कि भाई जब हमारे पास में स्केर्सिटी है तो हम कौन से पर्टिकुलर जो है यूज में इस पर्टिकुलर वाटर को लेने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम अराइज हो रही है कि आपको चूज करना पड़ रहा है, और जब हमें को चूज करना पड़ता है ना तभी प्रॉब्लम अराइज होती है। जब तक हमारे पास में चॉइस नहीं, अच्छा ठीक है जहां मन लगे वहां पे यूज कर लो तो वो प्रॉब्लम ही नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर चूज करना पड़ रहा है कि आप जो है इन स्केयर रिसोर्सेज को कैसे यूटिलाइज करोगे, किस मैनर में यूज करोगे ताकि आपके जो मैक्सिमम वांट्स है वो फुलफिल हो सके, ठीक है। तो यही जो है ये आपकी स्केर्सिटी आपकी इन तीन चीजों को जो है बताती है, ठीक है। So unlimited wants, human wants can never be fully satisfied. No sooner a want is satisfied, a new want emerges. ठीक है, वही चीज जो मैंने आपको एक्सप्लेन की। Then scarcity of resources, तो scarcity refers to the limitation of supply in relation to demand for a commodity. Scarcity का मतलब क्या है कि भाई लिमिटेशन है सप्लाई में उसकी डिमांड के कंपैरिजन में, ठीक है। देन अल्टरनेटिव यूजेस, तो resources are not only scarce but they can also be put to various uses. Resources सिर्फ और सिर्फ स्केयर ही नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ में उन रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूजेस भी हैं। तो वहीं से जो है ये एक और पर्टिकुलर प्रॉब्लम अराइज हो जाती है, ठीक है। I guess this thing is clear. ये जो स्केर्सिटी डेफिनेशन है आप लोगों को प्रॉपर्ली क्लियर हो गई है। Then comes to growth oriented definition. अब जैसे कि इसका नाम बोल रहा है ग्रोथ ओरिएंटेड, तो यहाँ पर जो प्रोफेसर सेमुअल्सन है उन्होंने कुछ डेफिनेशन ऐसी दी है कि आपका ये जो सारी चीजें ये पढ़ रहे हो प्लस उसमें जो है ग्रोथ, एक पर्सन की जो ग्रोथ है उसके बारे में भी हम लोग बात कर रहे हैं। तो economics is the study of how men and society choose with or without the uses of money to employ scarce productive resources which could have and distribute them, uh, and distribute them for consumption now and in the future among various people and groups of society. ठीक है, ये यहाँ पर एक चीज ऐड करो, which could have alternative uses या फिर various uses. ठीक है, ये चीज और यहाँ पर ऐड कर दो, which could have alternate uses. All right, तो सैमुअल्सन ने क्या बोला है, इन्होंने बोला है कि economics जो है वो स्टडी है किस चीज की, कि एक जो मेन और एक जो सोसाइटी है वो कैसे चूज करते हैं। अब यहाँ पर मनी का आप यूज कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, ठीक है, दोनों ही चीजें हैं कि मनी के साथ में या फिर मनी के बिना जो, अ, मेन और सोसाइटी है वो किस वे में अपने इन स्केयर रिसोर्सेस को, जिनके अल्टरनेटिव यूजेस भी हो सकते हैं, उन्हें यूटिलाइज करते हैं ताकि जो मैक्सिमम ह्यूमन वांट्स है वो सेटिस्फाई हो सके, या फिर हम बोले to distribute them for consumption. That means वही चीज कि आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो अगर कंजम्पशन के लिए, तो वही यहाँ पर अराइज होता है कि आप जो हो उन्हें कैसे यूज कर रहे हो, किस पर्टिकुलर वे में आप ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई कर रहे हो, ठीक है। तो नाउ और इन फ्यूचर, अभी आप आपके वांट्स को डिस्ट्रीब्यूट, सॉरी, अभी आप आपके वांट्स को फुलफिल करो या इन फ्यूचर करो, दोनों चीजें, ठीक है, among various people and groups of society. तो वो जो तीन चीजें थी उन्हीं से थोड़ी सी और जो है अच्छे वर्ड्स में, अच्छे सेंटेंसेस में जो है ये पर्टिकुलर डेफिनेशन यहाँ पर दे दी गई है। All right, so this is economics according to professor Samuelson. अब हम लोगों ने इतनी सारी चार चार डेफिनेशन पढ़ ली। अब आप बोलोगे मैम क्या माने हम, कौन सी पर्टिकुलर economics की डेफिनेशन सही है? हमें तो लग रहा है वो वेल्थ वाली ठीक है, बहुत इजीली उसको लिख देंगे that economics is the science which studies the wealth, ठीक है, साइंस ऑफ वेल्थ, राइट, ऐसी वाली। तो वहां पर तो जो है सिर्फ याद रखने की भी ऐसी कोई जरूरत नहीं है, एक लाइन में उसकी डेफिनेशन कंप्लीट हो गई और economics क्या होता है वो बता दिया। तो अब ये आप लोग बोल सकते हो, है ना। तो I would say कि हम लोग एक पर्टिकुलर डेफिनेशन पर आते हैं जो कि बेस्ट डेफिनेशन रहेगी फॉर एवरीवन, कि ये जो चारों डेफिनेशन है ये कहीं पर भी स्पेसिफिकली पूछा जाए कि आप ये वाली डेफिनेशन बताओ तो आप उसे बता देना, अदरवाइज जो है ये एक हमारे पास में डेफिनेशन है, उसे ही आपको यूज करना है, उसे ही आपको समझना है। वो वी वुड से कि this is the inclusion of everything, चारों ही डेफिनेशन का इंक्लूजन जो है हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। So basically what is economics? तो economics जो है वो स्टडी है कि how people and society chooses to employ scarce resources that could have alternative uses in order to produce various commodities that satisfy their wants and to distribute them for consumption among various persons and group in society. ठीक है, groups in society. All right, तो बेसिकली economics क्या है, ठीक है, जब भी आप economics को किसी को भी डिफाइन करो कुछ की टर्म्स हमेशा याद रखना, that is first one is unlimited human wants, ठीक है, फिर उसके बाद में लिमिटेड रिसोर्सेज, या फिर आप इसे जो है बोल सकते हो स्केर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज, प्लस इसमें क्या है, इनके अल्टरनेटिव यूजेस भी हैं।
ठीक है, इनके क्या है, अल्टरनेटिव यूजेस हैं। तो unlimited human wants, limited resources, alternative uses, ये आपके तीन इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं। इनसे आपको क्या करना है, वेरियस चीजों को प्रोड्यूस करना है, उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो इस डिस्ट्रीब्यूशन से क्या होगा, इस डिस्ट्रीब्यूशन से जो कंजम्पशन है वो होने वाला है। ठीक है, तो इस बेसिस से आप सारी चीजों को याद रख सकते हो कि आपकी ये तीन इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं, इनके हेल्प से या इन पर्टिकुलर चीजों को ध्यान रख के आपको जो है वेरियस गुड्स को प्रोड्यूस करना है, उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना है, ताकि जो है कंजम्पशन के लिए, ठीक है, कि कंजम्पशन के लिए हमें उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना है। All right, this is basically economics. कि economics जो है वो आपको इस चीज की स्टडी करता है कि एक कोई भी पर्सन या कोई भी जो ग्रुप ऑफ सोसाइटी है वो इन पर्टिकुलर स्केयर रिसोर्सेज को, जिनके अल्टरनेटिव यूजेस हो सकते हैं, उनको किस वे में प्रोड्यूस करता है, ताकि ये जो ह्यूमन वांट्स है, अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स है, उनमें से मैक्सिमम वांट सेटिस्फाई हो सके और ये जो गुड्स प्रोड्यूस हुए हैं इन्हें कंजम्पशन के लिए जो है डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। ठीक है, so that is the thing that economics is the study of how people and society choose to employ scarce resources that could have alternative uses in order to produce various commodities that satisfy their wants and to distribute them for consumption among various persons and groups in society. यहाँ से एक जो कोर चीज है वो आपको क्या समझ में आई कि हमें जो है ना ये जो रिसोर्सेज हैं उनको प्रॉपरली यूज करना है ताकि जो लोगों के वांट्स है वो सेटिस्फाई हो सके। वहीं पर आपका प्रोडक्शन, कंजम्पशन, डिस्ट्रीब्यूशन वो चीज उसी में जो है इंक्लूड होकर आ जाती है। ऑल राइट, आई गेस ये जो चारों डेफिनेशन है आपके economics की आपको क्लियर है, प्लस ये जो एक फुल फ्लेजेड वी वुड से कि economics की डेफिनेशन है वो भी आप लोगों को क्लियर है। तो अब आई होप सो अगर आप लोगों से कभी भी कोई भी पूछेगा कि भाई economics क्या होता है तो आई कैन से कि आप लोग जो है उन्हें आराम से अच्छे से बता सकते हो कि economics क्या होता है। ऑल राइट, ऑल राइट, तो इसी के साथ में इस पर्टिकुलर video को हम लोग एंड करते हैं। चैप्टर अभी बचा है, अभी हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ economics का मतलब समझा है, आगे हमें बहुत सारी चीजें पढ़नी है तो वो हम लोग आगे जो है अपने नेक्स्ट वाले video में देखेंगे। इसके अपार्ट एक important information that is Unacademy पर ह्यूमैनिटीज के जो बैचेस है वो लॉन्च हो चुके हैं डेडिकेटेडली फॉर ह्यूमैनिटीज, जहां पर आपको जो है आपके ह्यूमैनिटीज के सारे सब्जेक्ट के जो है लेक्चर्स मिलेंगे, क्लासेस मिलेंगे आई वुड से। तो अगर अभी तक आप लोगों ने एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से जाकर एनरोल कर लीजिए और इस अपॉर्चुनिटी को जो है अपने हाथ से मत जाने दीजिए।
So for class 11th we have Inception Humanities batch and for class 12th we have Victory Humanities batch. इन दोनों ही बैचेस में एनरोल करने के लिए and to get maximum discount आप लोगों को एक कोड यूज करना है, that is Sakshi V, S A K S H I V. इसके अपार्ट आप लोग हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, that is social school, जहां पर आपको जो है वेरियस अपडेट्स मिलते रहेंगे रिगार्डिंग चैनल पर क्या चल रहा है, कौन से वीडियोस आ रहे हैं, कौन से आपके कौन से टीचर कौन से पर्टिकुलर वीडियोस को लेकर आ रहे हैं। आई होप सो ये सारी चीजें आप लोगों को अच्छे से क्लियर आउट हो गई है एंड जो economics का मतलब है वो भी अच्छे से क्लियर आउट हो गया है। Thank you.